और मेरे क्यूट फैमिली, क्या हाल है आप लोगों के? भाई ishan kishan, अभी उन्होंने दिलीप ट्रॉफी में शतक लगाया, अभी उन्होंने धमाल मचाना शुरू किया और एक और धमाल मचाने वाली खबर आ रही है भाई, ishan kishan RCB में विराट के साथ ओपन करेंगे, किंग कोहली के साथ में ishan kishan ओपन करेंगे। मुझे अचानक ही वो सीन याद आ गया जब virat kohli के साथ ishan kishan ने बैटिंग करते हुए बांग्लादेश में डबल हंड्रेड बनाया था और जब दोहरा शतक लगाया था उसके बाद चिल्लाया था ishan kishan ने और उसके बाद जाकर के गले मिल गए थे virat kohli से। और आपको याद होगा कि जब दुबई में एक बार आईपीएल हुआ था, मेरे ख्याल से 2000 या, आ, 2020 में या 2021 में, उस समय ईशान का बल्ला नहीं चल रहा था, रो रहे थे और उसके बाद आरसीबी के खिलाफ में मैच था, फिर वो virat kohli के पास में गए मैच के बाद, वो विजुअल्स हर जगह आपको मिल जाएंगे, और उसके बाद virat kohli के गले लग गए, रोते रहे। virat kohli ने उनको समझाया, बहुत प्यार किया ishan kishan को, और एक जैसे होता है कि एक्सपीरियंस खिलाड़ी लीडर हैं, किंग हैं और उनका काम है यंगस्टर को बताना, तो उन्होंने समझाया। लेकिन भाई ये तमाम चीजें तो ठीक है, लेकिन खबर आ रही है कि ishan kishan जो है उनका ट्रेड हो सकता है बेंगलुरु में, यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु में। और आपको याद होगा कि ऑलरेडी एक ट्रेड हुआ है, MUMBAI INDIANS और आरसीबी के बीच में बड़े अच्छे रिलेशन हैं, क्योंकि कैमरन ग्रीन का ट्रेड किया था बहुत अच्छे तरीके से, आप लोगों को याद होगा कैमरन ग्रीन यहां पर सेंटर पॉइंट होंगे। कैमरन ग्रीन का ट्रेड किया था आरसीबी ने और एमआई से उन्होंने कैमरन ग्रीन को खरीदा था सेम पर्क पर, यानी कि 17 करोड़ 50 लाख शायद रकम थी, व्हाटएवर। और जब उन्होंने कैमरन ग्रीन को आरसीबी में लिया था उसके बाद ही हार्दिक पांड्या जो हैं वो MUMBAI INDIANS के कप्तान बने थे, यानी कि MUMBAI INDIANS में आने का रास्ता क्लियर हुआ था। तो भाई आरसीबी और MUMBAI INDIANS के रिश्ते अच्छे हैं बिजनेस टर्म्स पर, जो खबर आ रही है। और ऐसे में कहा जा रहा है कि रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम को एक तगड़ा विकेट कीपर बल्लेबाज चाहिए, क्योंकि दिनेश कार्तिक ने संन्यास ले लिया है। दूसरी बात है कि अनुज रावत उस तरीके से परफॉर्मेंस नहीं कर पाए और फैफ ड्यूप्लेसी अगले सीजन भी कप्तानी करेंगे या खेलेंगे, क्योंकि उम्र तो बढ़ती जा रही है, वो तो घटेगी नहीं, इसको लेकर के भी सवाल है। तो ऐसे में एक नाम जो सबके जहन में आ रहा है वो है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से ishan kishan, क्योंकि MUMBAI INDIANS में भी हो सकता है कि ishan kishan को रिलीज कर दे या उनको रिलीज करने के बारे में सोचे। अगर चार प्लेयर को भी वो रिटेन करते हैं तो उसमें आपके जसप्रीत बुमराह हो गए, सूर्य कुमार यादव हो गए, रोहित शर्मा हो गए एंड then आपके हार्दिक पांड्या हो गए, यही चार नाम होंगे अगर चार को रिटेन करना है तो। ishan kishan का नाम इस समय रिटेंशन में तो नहीं लग रहा है, या मान लीजिए कि अगर रोहित शर्मा नहीं भी होते हैं या हार्दिक पांड्या नहीं भी होते हैं तो ये तिलक वर्मा के पास में जाएंगे, क्योंकि कंसिस्टेंसी के साथ में तिलक वर्मा ने एमआई के लिए रन किया और ऐसे में ishan kishan का एक तरीके से मार्केट में जाना तय है। तो ये प्लानिंग की जा रही है, जो खबर आ रही है वो ये है कि ishan kishan को ट्रेड कर दिया जाए किसी प्लेयर के तौर पर, और अगर वो ट्रेड नहीं हो पाते हैं तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम ऑल आउट जाएगी ishan kishan को बाय करने के लिए, क्योंकि उनको एक तगड़ा विकेट कीपर बल्लेबाज चाहिए। और वैसे भी ishan kishan ना सिर्फ एक विकेट कीपर के तौर पर आरसीबी को फायदा उठाए पहुंचाएंगे, बल्कि एक सॉलिड ओपनर बैट्समैन भी हैं और टी ट्वेंटी फॉर्मेट के तो बादशाह हैं। चिन्ना स्वामी जैसे पाटा विकेट पर तो you know रमनों का अंबार लगा सकते हैं, धूम धड़ाका ये मचा सकते हैं छह सात मैचेस में। और virat kohli के साथ में एक अच्छी बाउंडिंग भी है इनकी, तो आरसीबी की नजर एक ऐसे प्लेयर पर भी है जो कि virat kohli के साथ में ओपन कर सके। अभी तो virat kohli कम से कम तीन चार पांच साल तो खेलेंगे ही खेलेंगे। अगर ईशान आ जाते हैं आरसीबी में, जो कि खबर आ रही है कि भाई बहुत ज्यादा आ, ये बात मान करके चलें कि चांसेस हैं कि ishan kishan लैंड करेंगे बेंगलुरु में, रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु में, क्योंकि इससे पहले आरसीबी का प्लान था केएल राहुल को लेकर के, जो प्लान एग्जीक्यूट नहीं हो पाया और अब उनकी नजर ishan kishan को लेकर के है। तो मैंने कहा कि तमाम दोस्तों को यह खबर दे दूं। मेरे ख्याल से अगर ishan kishan मुंबई में नहीं खेलते हैं और दूसरे टीम में जाते हैं तो RCB will be perfect, because Virat Kohli के साथ में ओपन करेंगे। एक ऐसी टीम जो अपने प्लेयर से बहुत ज्यादा प्यार करती है, MUMBAI INDIANS ने भी बहुत प्यार दिया ishan kishan को, पर ठीक है, आप देखिए हर चीज को आप अपने कंट्रोल में नहीं कर सकते हैं और फ्रेंचाइजी के पास में भी लिमिटेशन ही रहती है। चार खिलाड़ी को रिटेन करना है तो शायद उसमें ईशान का नाम ना आए और ऐसे में ishan kishan आपको आरसीबी में खेलते हुए दिख सकते हैं 2025 में। आप लोग कहां पर उनको देखना चाहते हैं खेलते हुए MUMBAI INDIANS के अलावा? अगर MUMBAI INDIANS में नहीं खेलते हैं तो कहां खेलते हुए आप देखना चाहते हैं? आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा।